खबर है कि Punjab में कुछ आड़तियों पर इनकम टैक्स की रेड पड़ गई है। इस रेड का Punjab के सीएम Captain Amarinder Singh और Akali Dal के अध्यक्ष Sukhbir Singh Badal ने विरोध किया है। दोनों के आरोप हैं कि किसान आंदोलन को दबाने के लिए सरकार ऐसे कदम उठा रही है। Punjab के अलग अलग हिस्सों में चौदह आड़तियों पर यह रेड की गई है। इनकम टैक्स विभाग ने इस रेड की जानकारी Punjab पुलिस को नहीं दी और अपने साथ सीआरपीएफ के जवानों को लेकर रेड की। जानते हैं क्या है पूरा मामला। Punjab में कुछ जगहों पर आड़तियों के यहाँ इनकम टैक्स की रेड की गई। शनिवार 19 दिसंबर को पटियाला के समाना में आड़ती एसोसिएशन के प्रधान जसविंदर राणा के घर रेड की गई। आड़ती एसोसिएशन के प्रधान पवन बंसल के दफ्तर और घर पर भी रेड की गई। इस दौरान इनकम टैक्स की टीमों के साथ सीआरपीएफ के जवान भी थे। पटियाला के जिला प्रधान जसविंदर सिंह, नवा शहर के आड़ती बलजिंदर सिंह वालिया, राजपुरा के प्रधान हरदीप सिंह समेत कुछ और बड़े आड़तियों पर भी रेड की गई। ऐसा माना जा रहा है कि रेड उन लोगों पर की गई है जो किसान आंदोलन में बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे थे। Captain Amarinder Singh ने इस पर क्या कहा? Punjab के मुख्यमंत्री Captain Amarinder Singh ने इस रेड के पीछे केंद्र सरकार का हाथ बताया। उन्होंने कहा कि किसान आंदोलन को आड़तियों का समर्थन मिल रहा है, जिसको सरकार रोकना चाहती है। कैप्टन ने कहा कि Punjab के कुछ आड़तियों के खिलाफ आयकर छापों के जरिए उन्हें डराने धमकाने की कोशिशें की जा रही हैं। सीएम ने कहा कि इस तरह की दमनकारी कार्रवाई का परिणाम बीजेपी के लिए उल्टा साबित होगा। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार किसानों के प्रदर्शन को खत्म नहीं कर पाई, ऐसे में अब किसानों को विभाजित किया जा रहा है और आड़तियों को निशाना बनाकर उनके संघर्ष को कमजोर किया जा रहा है। Sukhbir Singh Badal ने क्या कहा? बीजेपी के सहयोगी रहे शिरोमणि Akali Dal के मुखिया Sukhbir Singh Badal ने कहा कि आड़तियों को डराने के लिए इनकम टैक्स की रेड की गई। उन्होंने कहा, बीजेपी की अगुवाई वाली केंद्र सरकार द्वारा Punjab के प्रमुख आड़तियों पर रेड की गई और उन पर किसान आंदोलन से पीछे हटने का दबाव डाला गया। हम इसकी निंदा करते हैं। केंद्र को उन लोगों के खिलाफ विरोध की राजनीति नहीं करनी चाहिए जो अपने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के अधिकार का उपयोग कर रहे हैं। उन्होंने आगे कहा, Punjab आड़ती एसोसिएशन के पदाधिकारियों पर सीआरपीएफ का छापा दुर्भावनापूर्ण है। मैं अपने आड़तिया भाइयों को भरोसा दिलाता हूं कि दमन के इस विरोध में हम उनके साथ शामिल होंगे। भारत सरकार को केंद्रीय एजेंसियों का ऐसा इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, इसके नतीजे अच्छे नहीं होंगे। 25 दिनों से दिल्ली की सीमाओं पर बैठे हैं किसान। दिल्ली एनसीआर की सीमाओं पर 25 दिनों से किसान नए कृषि कानूनों को रद्द करने की मांग को लेकर धरने पर बैठे हुए हैं। कड़कड़ाती ठंड, कोहरा, बारिश, कुछ भी ऐसा नहीं जो उन्हें डिगा पाया हो। कई राउंड की बातचीत किसानों और सरकार के बीच हो चुकी है, लेकिन नतीजा सिफर निकला। मामला सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंच चुका है। आपके लिए खबर लिखी हमारे साथी वरुण ने। मेरा नाम है दिव्यांशी। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।